गरगर तिरंगा इस अभ्यान के जरिये सरकार की योचना है कि भारत के हर घर में तिरंगा लहरा है इसके लिए सरकार ने 20 करोड घरों का लक्ष तैय किया है सरकार की अपील है कि 13 से 15 अगस के बीच जन भागीदारी से 20 करोड से ज्यादा घरों पर तिरंगा फैराया जाए वहीं इस अभ्यान को सफल बनाने के लिए वाना डोंगरी नगर परिशत के पतदिकारी और करमचारी घर घर जाकर तिरंगा जंडा वितरत कर 13 से 15 अगस के बीच अपने घर के उपर जंडा लहराने की अपील की है यह अभ्यान इस साल स्वतंद्रता के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष में शुरू किया गिया है यह अभ्यान नागरिकों के दिलों में देश भक्ती की भावना पैदा करने के साथ ही राश्वी ध्वज की प्रती जागरुकता बढ़ाने का काम भी करेगा हर भारतवासी को अपने घर में तिरंगा फैराने के लिए अधिक से अधिक प्रोत्साहित करना इस अभ्यान का मुख्य उद्देश है इस दोरान वाना डोंगरी की मुख्य अधिकारी अरजना मेडे ने जंता से घर में जंडा लहराने की अपील की है नगर अध्यक्षा वर्षा शहकार संकेत माटे अश्विनी साथवने वीना व्यद किरन रोगे देवेंद्र शेंडे लीलाधर अखिले आधी आयोचन में शामिल हुए हिंगना से इन बीसे न न्यूस के लिए सम्वादता आशिश गोंडाने की रिपोर्ट हुआ हुआ है